Hello everyone, this is Pawan Sharma and friends I welcome you again to my channel. और फ्रेंड्स इस वीडियो में हम बात करेंगे निफ्टी के एनालिसिस के बारे में और हमारा टारगेट वीक रहेगा थर्टीएथ ऑफ जुलाई की एक्सपायरी का। तो चलिए बात करते हैं। पहले निफ्टी का क्लोजिंग हमारा कहाँ है, वो अभी हमारा है 11,195 पे, ये हमारा क्लोजिंग है। और अगर हम बात करें इससे पहले कि जहां पे हम ये सोचें कि एनालिसिस करेंगे, तो इस वीक के इंपॉर्टेंट न्यूज़ क्या हैं। पहला इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपका कि कॉर्पोरेट रिजल्ट्स इस वीक में मेजर कॉर्पोरेट रिजल्ट्स हैं। मारुति भी इस वीक में अपना रिजल्ट डिक्लेयर करने वाला है, रिलायंस भी करने वाला है, हेवल्स के भी हैं। मतलब मैं ये कहूँ कि मेजर जो कॉर्पोरेट रिजल्ट्स आने वाले हैं वो थर्टीएथ जुलाई तक ही आएंगे, ठीक है। तो मेजर जो है कॉर्पोरेट रिजल्ट्स आपके आगे। तो जब भी एक वीक में बहुत सारे कॉर्पोरेट रिजल्ट्स आते हैं तो याद रखिएगा उस वीक में मार्केट की वॉलेटिलिटी काफ़ी रहेगी। और जैसे आप रिलायंस के बारे में जानते भी हैं, फिलहाल के रिलायंस के लिए, रिलायंस में अगर आप, अगर मैं एनालिसिस तो निफ्टी कर रहा हूं लेकिन रिलायंस की मूवमेंट को मैं थोड़ा सा सपोर्ट करूंगा कि अभी जो है रिलायंस के पास में 2200 का एक मेजर सपोर्ट है और अगर उसको बाईपास कर लेगा तो उसके बाद में सीधा टारगेट 2300 का रहेगा। और फिलहाल के लिए अभी जो है हमारे पास में 2000 का सपोर्ट है। तो मतलब अभी जो twenty one, twenty, twenty one forty के आसपास उसने क्लोज किया है और अगर उसको देखेंगे तो अभी अगर उसने 2200 ब्रेक कर लिया, जैसे रिजल्ट आने वाला तो उसका ब्रेक भी हो जाए, तो अगर वो ब्रेक हो जाता हो तो एक बड़ी मूवमेंट आएगी जो कि 2300 तक लेके जाएगा। और अगर वो 2300 तक लेके जाएगा तो याद रखिएगा कि रिलायंस भी आराम से 11250 से लेके 11350 तक जा सकता है। पहली तो ये आपको समझना है। जब भी वीक में मेजर इवेंट्स आते हैं तो मेजर इवेंट्स का मतलब होता है कि वो ड्राइव करेंगे आपको बहुत ज़्यादा, वो आपकी मूवमेंट्स को चेक करेंगे कि आपकी जो मार्केट है वो कहाँ पे उसको लेके जाते हैं, उसकी वजह से हमें उस पॉइंट को लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट क्या है पॉइंट, अगर मैं इसको हटाता हूं तो दूसरा पॉइंट है आपके पास में US China tension cold war, जिसको आप कह सकते हैं कोल्ड वॉर, which means ये एक पॉइंट है, या फिर आप कह सकते हैं नंबर ऑफ, uh, कोविड केसेस, जो कि पुरानी हो चुकी है बात अब तो, लेकिन अब, uh, फिर भी जब कह रहे हैं तो हमें उस पर फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन ये इसको ऑलमोस्ट बाईपास कर चुका है मार्केट। ये है हमारे पास में पहला यूएस चाइना का कोल्ड वॉर, जो उन्होंने अपने, uh, एम्बेसीज को, कंसल्टेट्स को जो क्लोज किया जा रहा है उसकी वजह से, और यूए चाइना से काफ़ी सारी जो कंट्रीज एग्जिट भी कर रही हैं, तो मतलब ये है कि एशिया की मार्केट में वो एक इम्पैक्ट हमें देखने को मिलेगा। तो ये एक हमारा सेकंड पॉइंट है। इसके बेसिस पे आपको ये देखना है कि पहला और दूसरा को मिला के कि हमारा मार्केट मेरे अकॉर्डिंगली वॉलेटाइल रेंज बाउंड रहेगा, वॉलेटाइल रेंज बाउंड। अब देखते हैं कि इसके अंदर क्या बनता है। उसके लिए पहले मैं चल लेके चलता हूं आपको ऑप्शन चेन पे। तो अगर आप ऑप्शन चेन यहां देखिएगा, आपके पास में 11,500 का ऑप्शन चेन पे यहां देखिए 38,61,000 के कॉन्ट्रैक्ट्स आपको यहां दिख रहे हैं। उसके बाद में आपके पास में 11,200 पे ही आपके मेजर कॉन्ट्रैक्ट्स दिख रहे हैं। और अगर नए बिल्डअप की बात करें तो वो भी यहीं पे हो रहा है, मतलब नया सपोर्ट सॉरी नया रेसिस्टेंस आपका 11,200 पे है और उसी के आसपास में क्लोजिंग भी है। अगर आप बात करते हैं यहाँ पे नीचे आते हैं तो देखिएगा यहाँ पे आपके 43,68,000 और यहाँ पे आपके 5,63,000। तो मतलब ये कहें कि अगर मान लीजिए कि ये रेंज है हमारा मार्केट का, ये रेंज है, मतलब मार्केट की 500 रुपए की रेंज है और काफी वॉलेटाइल रहेगा। लेकिन हम अगर ये कहें कि अगर ये सपोर्ट जो रेसिस्टेंस है ब्रेक हो जाएगा, उसके नीचे हमारे पास सपोर्ट कहाँ पे है, उसके नीचे हमारे पास यहाँ पे है 1100 पे, और फिर टेन थाउजेंड सॉरी 11,000 पे है ये ये एक्सपायरी, उसको ऊपर का छोड़ दीजिएगा, ठीक है। तो ये आपका 11,000 से लेके 11,500, 500 रुपए की जो है एक्सपायरी हमें देखने को मिल रही है। ये है जो हमें डेटा बता रहा है ऑप्शन चेन। इसमें आप ये कह सकते हैं कि अगर ये ब्रेक हो गया तो सीधा पहला टारगेट हमारा यहां से लेके यहां भी जा सकता है। 500 तो नहीं जाएगा बट साढ़े तीन सौ, तीन सौ, इलेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के आसपास वो रुक सकता है। तो ये था हमारा जो है complete analysis on the basis of option chain. अब इसमें एक और चीज भी ऐड कर लेते हैं हम ऑप्शन चेन के अलावा, वो है हमारा चार्ट। पहले मैं आपको ये चार्ट पे कुछ एक ऑलरेडी चार्ट वन पे बना हुआ है, ये एक, इसको आप कहते हैं बियरिश बैट। बियरिश बैट, जैसे नाम आपने पढ़ लिया होगा, बियरिश बैट का मतलब है कि मार्केट में बियरिश बैट जो पैटर्न बनता है वो ये कहता है कि इस पॉइंट के बाद मार्केट फॉल आ सकता है, ठीक है। लेकिन अभी नहीं आएगा क्योंकि अभी तो रिलायंस का रिजल्ट जो चल रहा है वो उसी को लेके हम फोकस कर रहे हैं कि एटलीस्ट जो है जब तक रिलायंस अपना रिजल्ट डिक्लेयर नहीं करता है तो आप ये कह सकते हैं कि 30 जुलाई तक जो है मार्केट हमारा रेंज बाउंड रह सकता है समवेयर बिटवीन 11,000 टू 11,300। ये मेरी रेंज है जो मैंने नोटिस कर रहा हूं कि 11,000 से लेके 11,300 के बीच में, सॉरी 11,300 के बीच में मार्केट रहेगा। That's what I can look for.
ऑलराइट, तो आप इसको समझिएगा कि कहां पे मूवमेंट आपकी आती है। 11,000 से 11,300 के बीच में, दैट्स व्हाट आई एक्सपेक्ट कि रेंज हमारा इसके बीच में रहना चाहिए। ओके, और ये बियरिश बैट पैटर्न भी हमें ये कह रहा है। अगर आप बियरिश बैट को हटा देते हैं और आप जो है दूसरा पैटर्न आप इसको बनाना चाहेंगे, इसको जो है क्लोज कर देते हैं और उसके बाद मैं आपको लेके आता हूं वन आवर के चार्ट पे। अब ये वन आवर का चार्ट है हमारा निफ्टी का। निफ्टी के वन आवर चार्ट पे देखिएगा, ये एक हमारा काफी बड़ा ट्रेंड लाइन है। इसमें अगर आपको डेली पे दिखाता हूं तो आपको समझ में आ जाएगा कौन से ट्रेंड लाइन की बात कर रहा हूं मैं। ये वो ट्रेंड लाइन है जो हमने अपने असेंडिंग वेज, जिसको आप कहते हैं असेंडिंग वेज पैटर्न जो होता है, वो भी रिप्रेजेंट करता है एक फॉल को। लेकिन अभी जो ट्रेंड लाइन है हमारा ऊपर वाला, वो उसको सपोर्ट दे रहा है। तो अब इसको मैं वापस लेके आता हूं वन आवर पे। अब आपको दिखेगा अब ये जो ट्रेंड लाइन है ये इसके सपोर्ट की तरह काम कर रही है और हमारा ये जो पॉइंट है ये रेसिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो कल अगर ये मार्केट हमें ये 250, देखिए 11250 जो है, 11250 को अगर मार्केट राइज करती है तो इसके बाद में आपका जो टारगेट है 11350 और 11400 बहुत आराम से अचीव हो जाएगा। जब तक मार्केट इस और इसके रेंज में है, जब तक मार्केट इस अपर अपनी सपोर्ट के और इस लोअर ट्रेंड लाइन के रेंज में है, तब तक मार्केट स्टेबल रहेगा, मतलब ज़्यादा बड़ी फॉल या ज़्यादा बड़ी राइज को हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो आप ये कह सकते हैं कि मार्केट को आप अगर सेल करेंगे तो आपके पास में सेलिंग निकल के आ रहा है समवेयर अराउंड टू 11,000 के 100 के नीचे और बाय आएगा 11,250 के ऊपर। That's what the range is. तो अगर आपको आपकी एक्सपायरी जो है, अगर एक स्ट्रेटजी की बात करें, एक्सपायरी स्ट्रेटजी की, तो आप जो है इंट्राडे के लिए आप इसको एक मूवमेंट जो है इसके यहाँ पे हिट करती है तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हैं। अगर इसको राइज करेगी तो आप एक कॉल ले सकते हैं। तो आपको कोई भी बड़ी जो है, आप ये नहीं सोच के चलेंगे कि आपने कॉल लेना है 30 जुलाई तक, पुट लेना है 30 जुलाई तक। आपको सिर्फ और सिर्फ इंट्राडे मूवमेंट्स के अकॉर्डिंगली इसको ट्राई करना है कि यहां से आपकी मूवमेंट ऊपर जाएगी, यहां से आपकी मूवमेंट फॉल करेगी। तो अगर आपकी ये जो है lower trend line which is placed at one eleven thousand one fifty, तो आप पुट ले लेंगे यहाँ पे और आपका टारगेट रहना चाहिए 11,000 का। और इसको ब्रेक करता है 11,250 पे तो आप ये कॉल ले लेंगे और आपका टारगेट जो है 11,400 का रहेगा।
और अगर इसके बीच में रहती है तो जस्ट एंजॉय करें, कुछ ना करें। इंट्राडे के लिए सिर्फ आपको यही मूवमेंट्स आपको काम करेंगे। और अगर आपने कोई एक्सपायरी पे कॉल बाय करी है लॉन्ग टर्म में या पुट बाय करी है लॉन्ग टर्म में तो मत लीजिएगा, उसको अपना बुक कीजिएगा। लेकिन इसके बाद में है वो भी आपको डे एंड पे क्लोज कर देना है, क्योंकि एक रिजल्ट मार्केट को ऊपर ले जाता है, दूसरा फिर नीचे ले आ रहा, तो ये पूरा वीक जो है वो वॉलेटाइल ऐसे ही रहेगा। हमारे पास तीन तरह की मार्केट होती है, बुल, बेयर और बनी। तो ये जो मार्केट हमारी होगी बनी मार्केट होगी। इस वीक का मार्केट ये है हमारा। और जब बनी मार्केट है तो जिगजैग ही रहना है। तो please don't take any big decisions, stick to intraday and stick to range strictly. अगर आपको कोई क्वेश्चन है, क्वेरी इसको लेकर, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, I will be happy to answer to that. और एक बार जो है अपनी एनालिसिस खुद कर लीजिएगा। अगर आपको लग रहा है कि कोई एनालिसिस आपको करनी है तो प्लीज डू दैट. और ऑप्शन चेन को एक बार फिर से रीड कर लीजिएगा ताकि आपको ऑप्शन चेन में जो है चीजों को समझना शुरू कर देंगे। ओके, एंड, uh, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जाके सब्सक्राइब कीजिएगा। I will be happy to answer all of your questions अगर आप जो भी कमेंट बॉक्स में लिखते हैं। Okay, take care everyone, have a nice day, bye bye.